आजातरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्कार मैं हूँ कौशिक इतिवारी A1 News TV में आपका स्वागत है रविवार एक ऐसा दिन है जिसका हम सब बेस अबरी से इंतिजार करते हैं इस दिन को हम सारवजनिक अवकाश से मनाते हैं मगर क्या आप जानते हैं क्यूं? कहा जाता है इस दुनिया का निर्मान इशाई धर्म ने 6 दिन में किया था और 7 दिन उन्होंने अराम किया था मगर ये तो हो गई धर्मों की बात लेकिन आखिर क्यूं? क्यूं हम रविवार को छुट्टी मनाते हैं तो आज हम जानेंगे आखिर रविवार को हम क्यूं सार्वजने का अवकाश मनाते हैं तो चली देखते हैं आज की स्पेशल रिपॉर्ट इस बात की शुरुवात 1800 सदी में हुई थी जब भारत ब्रिटिश के कबजे में था वही जब ब्रिटिश रविवार को चर्ट जाया करते थे और छुटियां मनाया करते थे वही दूसरे तरफ हमारे मिल के कारेकरता को हफते के साथ दिन काम करना होता था ये बाश्री नारायन में घाजी लोखांडे को रूची ना समा पाई जो उस वक्त कारेकरताओं के नेता हुआ करते थे तो उन्होंने ब्रिटिश के आगे रविवार को सारवजनिक अवकाश का प्रस्ताव रखा जिसको ब्रिटिश ने ठुकरा दिया मगर लोखांडे जी ने भी हार नहीं मानी और साथ साल के संगहर्च के बाद 10 जून 1890 में रविवार को सारवजनिक अवकाश घोशुद करवाया साथी साथ International Organization for Standardization ISO 801 के तहट रविवार को साथवा और आखरवा सब्ता रखा गया इसकी माननेता हर धर में अलग-अलग मानी जाती है हिंदु धर में इस दिन को सूर्यदेव का दिन और सब्ता का पहला दिन मानते हैं वही मुसल्मान धर में रववार को छुटी ना मान कर शुकरवार के दिन छुटी मानते हैं आज के लिए इतना ही जुड़े रहें A1 News TV के साथ तब तक के धन्यवाद